जाने क्यों मोटापे से कमजोर होती है बच्चों की याददाश्त और सोचने की शक्ति। मोटापा पूरी दुनिया में महामारी की तरह सामने आ रहा है। हालिया शोध के मुताबिक मोटापे से बच्चों की याददाश्त भी कमजोर होती है और बच्चे जल्दी बीमार भी पड़ जाते हैं। साथ ही सोचने, समझने और योजना बनाने में भी उन्हें ज्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ता है। अमेरिका की यूनिवर्सिटी ऑफ वेरमोंट और येल यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने इस संबंध में अध्ययन किया है। अध्ययन के लिए दस हजार किशोरों के आंकड़े जुटाए गए। दस साल से चले अध्ययन के दौरान हर दो साल में बच्चों की मेमोरी की जांच की गई है और ब्लड शोधकर्ताओं ने बताया कि इस दौरान उनके दिमाग की स्कैनिंग भी की जाती रही। वैज्ञानिकों ने पाया कि जिन बच्चों का बीएमआई ज्यादा होता है, उनका सेरेब्रल कॉर्टेक्स पतला हो जाता है। सेरेब्रल कॉर्टेक्स एक परत है जो दिमाग के बाहरी हिस्से को ढकती है। इसके पतले होने से दिमाग की सोचने, समझने और याद रखने जैसी क्षमताएं प्रभावित हो जाती हैं। वैज्ञानिकों ने अपने अध्ययन में इससे पहले के अध्ययनों से मिले निष्कर्षों का समर्थन किया, जिनमें पाया गया था कि उच्च बीएमआई वाले बच्चों की वर्किंग मेमोरी कमजोर होती है। अभी हाल ही में द लैंसेट जर्नल में प्रकाशित एक रिपोर्ट में कहा गया था कि दुनिया के करीब एक तिहाई निम्न आय वाले देशों को मोटापे और कुपोषण की दोहरी मार से बच्चों को जूझना पड़ रहा है। ऐसा खाद्य प्रणाली में हुए बदलावों की वजह से हो रहा है। सैंपल भी लिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक कुछ वर्षों से निम्न आय वाले देशों में सुपरमार्केट बढ़ गए हैं और ताज़ा खाद्य से बाजार खत्म होने लगे हैं। इसकी वजह से स्थिति खराब हुई है। यही नहीं, खाद्य श्रृंखला को कंपनियों द्वारा नियंत्रित किए जाने के कारण भी ऐसी स्थिति उत्पन्न हुई है।
असेच नवनवीन व्हिडिओ पाहण्याकरिता आमच्या चॅनलला Like करा, Share करा, Subscribe करा आणि Bell Icon क्लिक करायला विसरू नका.